मणिपुर से आने वाले विडियो को देखकर कलेजा नहीं फठता है। पास मात्र 36 सेकंड थे मनिपूर की बात पर वो कहते हैं कि उनका दिल दुख से भरा और क्रोध है मनिपूर पर वो कहते हैं कि इससे देश 140 करोण लोगों की बेज़ती हो रही है और उसके बाद वो 36 गरोण राजस्थान पर घिनोनी गंदी राजनीती करने लगते हैं शर्मा और आप सबसरामाज की दुखाई दे रहा है तो दुर्भाग यह है इस देश की चुने हुए प्रधान मंत्री हैं और असलियत यह एकि उस विडियो की हैवानियत उस विडियो की दरिंदगी में जितने वह सैक्डू दरिंदे जंमेदार हैं अगर समय रहते हुए आप मनी पुर पर कारवाही की होती तो 77 दिन पुराने वीडियो को देखकर इस देश की आत्मा का अपना उड़ती और आपका मन अभी सिर्फ पीड़ा और क्रोध से भणा है सत्ता आपके हाथ में संस्था है आपके पास है पुलीस आपके पास है बिरेंज सिंग को बर्खास्त करना आपके हाथ में हैं आप चुब बैठे हुएं शर्मानी चाहिए आपको कि उस वीडियो के आने के बाद आप इतनी गंदी घिनोनी राजनीती कर रहे हैं असलियत यह है कि उस दरंदगी को देखकर इस देश की महिलाओं को लग रहा है हर औरत को लग रहा है कि वो नगन है और निर्वस्तर है और उसके शरीर को मानो नोचा जा रहा है 77 दिन पुराने उस वीडियो में दो अरतों को निर्वस्तर करके नंगा करके सड़कों पर गुमाया जा रहा है उनकी योनियों उनके स्तनों को छुआ जा रहा है उनको खेत में लेकर उनके साथ सामुहिक 77 दिन बात स्मृती रानी जी आप जागी हैं इतनी देर लग गई आपको आते आते प्रधान मंतरी 4 मई के इस विडियो की खबर आपको आज लगी है इतनी नाकाम इतनी निकम्मी इतनी नपुनसक सरकार के प्रधान मंतरी हैं आप आपको इल्व नहीं था ऐसा हुआ हो क्यों मीडिया के मेरे साथियों अगर प्रधान मंतरी को कट घरे में खड़े करकर दो शब्द दो सवाल पूछे होते मनीपूर पर तो आज ये आक्रोश नहीं दिखाना पड़ता आज नियाय की गुहार नहीं लगानी पड़ती आज सुप्रीम कोट को सुवो मोटो कोगिसंस नह ले भी पढ़ती मनीपूर की लेकिन प्रधान मंतरी आपकी चुपी से जादा शर्म सार करने वाले तो आपके वो दो शब्द है जो आपने मनीपूर पर बोलएं आपका दिल पीड़ा से भरा है आपको क्रोध है ना आपकी पीड़ा दिखती है ना आपका क्रोध दिखता है क्योंकि दिखती वो दो नंगी औरते हैं जिनके शरीर को नोचा जा रहा था और आप विदेशों की यात्रा करते रहे आख पर पट्टी बांध कर सिर्फ लच्छेदार बात करते रहे माफी मांगिये मणीपुर से माफी मांगिये मणीपुर की औरतों से माफी मांगिये देश की हर उस औरक से जिसको आज लगता है कि वो निर्बस्त्र है जिसको लगता है उसकी आत्मा ही नहीं उसके शरीर को भी नोचा जा रहा है शर्मानी चाहिए आपको दुर्भाग गहें कि 140 करोड देशवासियों के प्रधान मंत्री है लाओ आज़ा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अज़ प्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें